दोस्तों जब से ग्लूटा थैयोन मॉलेक्यूल की खोज होई है न तब से इसके एड़गृद बहुत सारी भ्रांतियां, बहुत सारे सवाल और बहुत सारे किस्से लगातार बनते रहते हैं जिसकी बज़ा से हम बहुत सारी बार कंफ्यूज हो जाते हैं कि exactly ग्लूटा थैयोन करता क्या है, ग्लूटा थैयोन से हमें क्या क्या फायदे होने वाले हैं, ग्लूटा थैयोन हमें कौन सी एड़ से लेना चाहिए, और ग्लूटा थैयोन से हम क्या उमीदे लगाएं कि ये हम हमारी स्किन को या हमारी बॉडी को क्या कुछ फायदे करके देने वाला है इसी तरह के बहुत सारे सवाल हर एक वीडियो के नीचे अलग अलग लेवल्स पर हमसे पूछे जाते हैं तो मुझे लगा कि आज इसके बारे में एक पूरी तफ्तीश से आपको एक वीडियो देना जिसके अंदर हम बात करेंगे ग्लूटा थेयों के बारे में इसके शिरुवात से लेकर के इसकी डोजस के बारे में इसके साइड एफेक्ट्स के बारे में और इससे रिलेटिट बहुत सारी जानकारी के बारे में तो अगर आप भी अपनी स्किन को हेल्दी बनाना चाहते ह और Glutathion लेने के बारे में सोच रहे हो, या आपको लगता है कि यह सेफ होगा, नहीं होगा, कि इतनी डोज लेनी चाहिए, या इसी तरह कि बहुत सारे सवाल आपके दिबाग में हैं, तो आप सही जगा पर हो, आपके वीडियो लास तक जरूर देखना चाहिए, और मैं उमी इसकी खोज इस तरीके से हुई ही नहीं थी, Glutathion जो था, वो एक बहुत ही ज़ादा पावरफुल एंटी ऑक्सिडंट के तौर पर खोजा गया था, एक एंटी ऑक्सिडंट हमारे शरीर में बनने वाले जितने भी फ्री रेडिकल्स होते हैं, उनको कंट्रोल करने का काम कर जिसकी बजा से हमारे शरीर पर उन फ्री रेडिकल्स की बजा से नेगेटेव एफेक्ट नहीं आता, और हमारी स्किन को हमारे शरीर के अंदर चितनी कोशिकाएं हैं, उन सभी को एजलेस रखा जा सकता है, एज बढ़ने के साथ साथ ना सिर्फ हमारी स्किन बूरी होती है, बलकि शरीर का हर एक अंग बूरा होता है, और शरीर के उस हर एक अंग को बूरा होने से रोकने के लिए, उसके अंदर एनरजी लेवल मिंटेन करने के लिए, ठकान को रोकने के लिए, नींद को बहतर बनाने के लिए, और अपनी जो भी क्रियाएं, प्रतिक्रियाएं हम र benefits मिल रहे थे, वो energetic अनुभव कर रहे थे, उनकी जो थकान थी वो बहुत कम हो रही थी, वो बहुत अच्छे से अपने decision ले पा रहे थे, नीन बहुत अच्छी हो रही थे, और जो अपने routine का जो process होता है, वो भी अच्छे से कर पा रहे थे, लेकिन साथ के साथ में ये भी दे देखा गया कि उनकी जो skin का color है, वो भी धीरे-धीरे light हो रहा है, उनके skin के colors में 6 हफतों के अंदर, एक से दो shade का lightening effect देखा गया, और यहीं से ही एक शुरुवात हुई, glutathione को fairness लेने के लिए, इस्तमाल करने के लिए, मतलब कि अगर हम अपनी skin को fair करना चाहते हैं, तो हम glutathione का अस्तमाल कर सकते हैं, लेकिन क्या glutathione लेने से सिर्फ हमारी skin को fairness मिलेगी, या हमारी शरीर में और भी कुछ benefits होने वाले हैं, तो दोस्तों fairness जो है न, वो तो इसका एक side effect के तौर पर आप कहा सकते हैं, मतलब हमने lead दवा किसी और चीज़ के लिए थी, उसकी benefits तो मिले food होती है, repairing की जरूत होती है, उसको repair करेगा, नींद बहतर करेगा, जोड़ों का दर्द कम करेगा, और आपकी जो थकार हो जाती है, उसे भी कम करने में आपकी मदद करेगा, अब अगला सवाल आता है, कि सर हमें इसे लेना कितनी dose में चाहिए, तो एक व्यक्ति के लिए, जोकि 16 साल से उपर है, उपर वो किसी भी age group में हो सकता है, उसके लिए 1000 mg, एक दिन की dose होती है, अब इस dose को हमेशा आप ध्यान रखो कि दो टुकडों में ही लेजिए, मतलब एक बार 500 mg ले लिया, एक बार अपने 500 mg ले लिया, इसको ऐसे आप सबजो कि अगर आप सुभा, दौपैर और रात का खाना एक साथ खाना चाहो, तो शायद हो सकता है कि आप दबा करके खा भी लोगे, लेकिन क्या आपका digestive system उसको अच्छे से बचा पाएगा, तो definitely नहीं, हो सकता है आपको constipation हो जाए, हो सकता है आपको vomiting हो जाए, हो सकता है आपको loose motions हो जाए, इसी लि में आपको 1000 mg के capsules भी available है, 500 mg के capsules भी available है, तो हमेशा आप 500 mg को choose कीजिए, और उसका एक capsule सुभा और एक capsule शाम को लीजिए, ताकि दोनों time में आप उसे बहुत अच्छे से absorb कर पाऊगे, तीसरा सवाल आता है, क्या सर, इसके साथ हमें vitamin C लेना जरूरी है, येस, आप जब ग्लूटा थे, उन लोग है, तो आपको उसके साथ में vitamin C जरूर लेना चाहिए, तभी आप उसको absorb कर सकते हो, जोकि vitamin C जो है, वो एक antioxidant का काम करता है, साथ के साथ में वो आपकी body के अंदर, ग्लूटा थे, उनके absorption को बढ़ाता है, तो बहुत सारी companies जो है, वो ग्लूटा के बारे में बता रहा हूं, जो glutathione के अंदर ही आपको vitamin C mix करके देती है, जिसकी वज़ा से आपको vitamin C अलग से लेने के जरूरत नहीं है, दोस्तों मैं बात कर रहा हूं wellness beat के glutathione capsules के बारे में, इन प्यारे-प्यारे capsules को जिने आप screen पर देख पा रहे हैं, इनके अंदर ही आपको 500 mg glutathione मिलता है, और इनी के अंदर ही आपको vitamin C भी मिलता है, जिसकी वज़ा से आपको अलग से vitamin C लेने पर खर्चा नहीं करना होता, और एक ही capsule से आप आपके शरील को glutathione और vitamin C दोनों के benefits दे सकते हो, अब अगला सवाल आता है, कि सर हमें इसे कितने समय तक के लिए लेना चाहिए, बहुत important बात यह है, कि glutathione एक ऐसा antioxidant है, जो हमारी body में naturally बनता है, लेकिन जैसे जैसे हमारी age बनती है, या age के अंदर हमारे stress आता है, या कोई बुढ़ापे की process में हम जाते हैं, तो ये बनने की speed कम हो जाती है, बंद नहीं होती है, जब ये कम होने लगते तो हमें इसे बाहर से support दे करके, कुछ body को supply करना होता है, ताकि body naturally इसके production को बढ़ाती रहे, इसका मतलब ये हुआ, कि जब भी आप glutathione capsules ले रहे हो, तो आप 6 महीने इस capsules को लोगे, एक से डेड़ महीने का gap करोगे, और फिर से 6 महीने का course करोगे, ऐसे आप चाहों, तो जिन्दगी भर के लिए glutathione ले सकते हो, एक से डेड़ महीने का gap करना इसलिए जरूरी होता है, ताकि body के अंदर जो natural glutathione बनता है, वो बनता रहे, वो process पूरी तरीके से बंद ना हो जाए, तो जब शरीर को ready made glutathione मिलना शुरू हो जाएगा, तो शरीर इसे बनाना बंद कर सकती है, अगला सवाल आपका आता है, कि सर, हम इसे लेने के बाद क्या उमीद कर सकते हैं, तो छे उमीदें आप इससे लगा सकते हैं, अगर आप glutathione का इस्तमाल regular कर रहे हैं, तो सबसे पहली बाद आपकी ठकान पूरी तरीके से दूर हो जाएगी, आप ज़्यादा energetic का न appearance आ रही है, स्किन में चमक नहीं है, तो ये चमक लाने में आपकी मदद करेगा, जो कि इसकी बज़ा से आपकी स्किन के अंदर जो free radicals होते हैं, वो मरते हैं, और जितनी तेजी से free radicals मरेंगे, उतना स्किन में चमक आने वाली है, नमबर 3, 6-8 महीने लगातार इस्तमाल करन नहीं है, इसे Amazon से और website से purchase करने का link मैं आपको description box में दे दूँगा, नमबर नेक्स राता है, किसे हम बहुत छोटी एक स्टार्ट कर सकते हैं, देखी बहुत सिंपल सी बात है, वैसे मैं suggest करता हूँ कि आप 20-25 साल के उपर गए हो, तो ही आप glutathone स्टार्ट करें, लेकिन ब बच्चे ऐसे होते हैं, जो 15-16 साल के एज में होते हैं, एनर्ची लेवल उनका बिल्कुल भाण डाउन होता है, तो वहाँ पर आप 16 साल के ऊपर की को glutathone स्टार्ट करवा सकते हो, अगला जवाल आता है, क्या सर इसे छोड़ने के बाद हमारी स्किन में जो results हमनें अचीव वो वापस तो नहीं चले जाएंगे, ध्यान से सुनिएगा इस बात को, जिस तरीके से हम रोज अपने घर की सफाई करते हैं, रोज हमारा घर समक चमकता हुआ दिखाई देता है, लेकिन किनी दिनों में अगर हमने सफाई नहीं की, तो घर में गंदगी आती ही है, और वो हमें जमा होती हुई दिखती है, बिल्कुल वैसे ही हमारे शरीर के अंदर जो free radicals बनने की प्रक्रिया है, वो लगा तार चलती है, हर पल, हर क्षण हमारे शरीर में free radicals बन रहे हैं, जिस दिन आप आपके शरीर में glutatheon capsule का intake नहीं करते हो, उस दिन free radicals बनते ही हैं, और वो free radicals आपको जमा होते हुए नजर आते हैं, तो उस दिन से आपकी skin में क्योंकि free radicals जमा हो रहे हैं, तो आपको dullness देखना शुरू हो जाती है, तो make sure कि आप अगर glutatheon को अपनी skin के लिए ले रहे हो, energy level के लिए ले ले रहे हो, तो आप साथ के साथ में अपनी lifestyle का विधार रखो, अच्छी diet लो, अच्छी मींद लो, exercise करो, stress कम रखो, ताकि अगर बीच में आप glutatheon को लंबे समय के लिए छोड़ना भी चाहो, तो आपको किसी भी तरह के adverse effect ना दिखाई दे, अब एक और important बात आती है, क्या sir glutatheon को खाने के साथ साथ, हम glutatheon के serum को लगाएं, तो हमें जल्दी effect होगा, definitely, मैं हमेशा कहता हूँ कि जब भी आप अपनी skin को अच्छा करना चाहते हो, तो आप अंदर से और बाहर से, दोनों side से काम कीजिए, जब आप अंदर और बाहर, दोनों side से काम करते हो, तो आपकी skin की recovery fast होती है, तो रोज रात को सोने से पहले, अ जब दरूर लगाना चाहिए, तो बहुत ज़रूरी है कि आप उनको protection दो, अगर आप उने protection नहीं दोगे, skin डल हो जाएगी, skin के ऊपर आपको redness कभी कभी दिखाई दे सकती है, तो बहुत ज़रूरी है sunscreen का इस्तमाल करना, दोस्तों मैं उमीद करता हूँ कि जितने भी आप आपको पसंद आया होगा, पसंद आया है, आपका प्यार आप में जैसे देते आएंगे, बिल्कुल वैसे ही देते रहेंगे, इसी आशा के साथ आप से बीदा लेता, आपका knowledge friend Dr. Manoj, thank you so much, bye bye, love you all.